कि हम एक है कि हलो दोस्ता आपके ते भाड़ी ते मैंनेम इस चाज एंड आइम एफसेंगे इमेल आज वीडियो बहुत ही खास होगा क्यूंकि आजकी वीडियो में आप लोगा के बारे में बता को आज आज वीडियो करते हैं जल्दी से जल्दी कहाई बेसीक लिए मतलब है क फिरो मैं कुछ चीज ले क्लियर कर दूंगा कि लो एंड डिवाइस पर कैसे खिलना है एंड हाइन डिवाइस पर वो सब तो मतलब सब के लिए है इस सारे चीज मैं जो बोलूंगा आगे क्योंकि यह आपको फायदा देगा ताकि आपका फ्रेम ड्रॉप एकदम मतलब एनमी क सामने ज्यादा नहों एड उसको हेंड वी कैसे करना या भी मैं शिखाऊंगा एंड मैं कुछ पैटन न भी बोलूंगा कि कैसे कैसे पैटन्स हो सकते हैं प्लोश जर्ष में मतलब जो चीकल औरग प्लेयरस क्लोश बलून जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए एंड लाइक शेयर कॉमेंट जरूर करना जो आपके टीम में से सबको भेज दो वीडियो एकदम तग्रा करके एकदम सपोर्ट दिखा दो तो शुरू करते है तो गाइस बेसिकली पहले मैं बोल दे रहा हूं कि मतलब लो एंड सब्सक्राइब करते हैं तो इससे कोई बात नहीं है प्रोसेसर का बात है बस एंड आपका जो डिवास का रैम है वो हर बार जब ही सोचते हो कि अब फाइट होगा आपका तो फाइट में घुशने से पहले रैम क्लियर कर लो जल्दी से आपके पास वो तो हो गई मतलब क्य जा बोलते स्पीड बूस्टर जो भी है वो क्लियर कर दो रैम क्लियर करके फिर ही जाओ अच्छा होता है मैं टीच दे रहा हूं बस और कुछ नहीं एंड मैस्ट करने से पहले एक पर फोन को डी स्टर्ट कर लेना फिर ही कलना मैं हर रोज करता हूं जब ही मैस्ट खिलने ज क्या Until सोच्वों 25% तो इसे है मतलब 20% आठ 25% 30% लेगा तो चलेगा स्टोरेज में स्पेस रहना चाहिए क्यूंट क सबसुरसब्स बढ़ते रहेगा तो इसे मतलब maximum balance and medium चलता है इसमें तो यह हो गया लो एंड एंजी लोगों का 2GP 3GP RAM का डिवाइस है तो उनका तो फेरी लो एंड डिवाइस है एंजिन का Poco मतलब extreme चलता है अल्चा चलता है उनका low end नहीं बोल सकते उनका high end भी नहीं बोल सकते उनका है mid range ठीक है medium बोल सकते है उनका नतलब extreme मतलब medium नहीं क्योंकि पड़ पोको f1 एंड वाल वो मीड रेंजी है high end जिसको बोलता है जैसे iPhone एंड बगड़ा बगड़ा जो अच्छा अच्छा डिवाइस है वो होता है high end डिवाइस उसको बोलता है high end डिवाइस अगर आपका डिवाइस फीड भी बहुत लग करता है extreme ultra वो सब भी तो कुछ नहीं कर सकता आपका storage वगड़ा phone पे कुछ defect होगा इतना problem नहीं होता है मैं देखा तो extreme वगड़ा सब कुछ में इतना problem नहीं होता है उसमें अच्छा ही चलता है तो मैं जो जो चीज भूला टीप दिया वो सब apply करो कि काम आएगा मैं भी उस करता हूँ गैरंटी देता हूँ मैं काम आएगा आप लोगों को तो अब आ जाते हैं कि मतलब close rent कैसे handle करना है low end device में क्योंकि उस पर frame drops ज्यादा होते हैं तो उससाब से कैसे handle करना चाहिए एक पर दो पर मरोगे आप लोग लैक के करन मरोगे बट उससे कुछ नहीं होता अगर आप खेट देते उसको आगे तो फिर आप ही जीतोगे वो जितना भी प्रो हो आई-पैड पर खेले जिस पर भी खेले ठीक है आपका स्किल्स रहेगा तो फिर एक पर नाइक पर तो आई-पैड यह हुआ है फ़िक एले में जीगल सिखाँ का अब लोगों कुछ हुँ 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 झाल झाल जीगल टेक्निक्स तो यही नॉर्मल यूज होता है जो क्राउचन शूट होता है जो मैंने तो एक एडवांस भी दिखा दिया मतलब वह अच्छा ही है थोड़ा बहुत जो ज्यादा फिंगर्स करते हैं पर टॉफ है थोड़ा मतलब ज्यादा फिंगर्स वह दबारना पड़ गौश हो क्योंकि उसपे आपका एम हेट मतलब हेट के लेवल पर इढ़एगा आप जीश दिर लेवल पर रखना चाहते है उधर ही जाएगा बट उसपे जीगल सी लेफ राइट होता है एंज पर जीगल सबसे बेस्ट होता है उस पर एम लगाना बहुत टॉफ हो जाता है वो जीगल मतलब एनिमी को वो सब मतलब एनिमी का गोली ज्यादा ना लगे तुम पर इसलिए वो जीगल बहुत अच्छा है बट क्लोस जेंज में मैं बोलूगा आपका एम अगर अच्छा है एम अच्छा रख सेप्टे हो तो फिर आप मुवेंड शुटी करिये वो बेस्ट थोड़ा दूर है ठीक है तो आप लोग अगर मेरा वीडियो तो देखते होंगे तो उसमें आपको पता चलता होगा क्योंकि मैं मतलब जब भी किदर भी अगर एनिमी देखता हूं मैं तो फिर मैं क्राउच होके मालता हूं सबी चाइनेश प्लेर्स को देखना आप लोग जब भी फ्लीक्स वगडरा मतलब जो भी करते हैं इदर उदर रिफ्लेक्स दिखाते हैं तब ही ग्राउच करते हैं क्योंकि ग्राउच में आपका हेट लेवेल पी डाउन हो जाता है और आपका रिकोईल भी कम हो जाता है आप लोग एजीली राउन कर सकते हो एनिमी को तो प्राउच मतलब वो लॉग रेंज होता है लंग रेंज नहीं सब्सक्राइब तो इस इसके बाहता है आपका ट्रेनिंग पार्ट तो ट्रेनिंग कैसे करना है ट्रेनिंग के ऊपर मैं एक वीडियो डाल चुका हूं कि हाउ सब्सक्राइब तो इंक्रीज परसेंटेज और वीडियो ज़रूर देखना उससे आपका हेट्शॉट परसेंटेज इंक्रीज होगा एंड हेट्शॉट एक लोजेंज का में चीज़ है आप लोग अकर हेट्शॉट दोगे लोजन में तो फिर कोई आपको हड़ा नहीं पा तो वो दिल्स करिए एंड इस वीडियो में मैं जो जो ट्रिक्स इस किया था मैं वह आप लोग मतलब दीखाया मैं सब ट्राइ करना सब आपका रिफ्लेक्स अवगरा लोज देंज में तकड़ा करेगा अपका ब्सलाइब लेवल है और अन्यमी के हेट पर होना चाहिए तो तो मैं आप लोगों को कुछ देमों दिख残ऊँ कि कितने मतलब कितने हाइच पर रहना चाहिए घरों में इंद पेर के सामने ओपन पर फिल्ब में किस आइड को होना चाहिए इस लेवल पर एक्तम तो मतलब क्या से ओ चेक करना है तो आपको बस यह क्या बोलत तो उसको handle बोलता है उसके उपर आपका crosshair रहना चाहिए जब ही घुसेंगे आपका crosshair उस लेवल पर होना चाहिए तब ही हेड लगेगा अगर वह बंदा क्राउच करता है तो आपको जाइडो से वह डाउन भी करना होगा वह सब प्रैक्टिस के उपर है तो आवाता है यह वाल का पर तो वाल के थोड़ा उपर आपका crosshair रखना है हर टाइम जब ही भागो के मतलब एम मेन है बस crosshair placement आपका crosshair जितना मतलब प्लेश रहेगा उतना हेट शॉट परसंटेज बढ़ेगा एंड अब आग्या पार्ट पेर का तो पेर में देखो सेम सब में सेम है crosshair placement वैसा ही है एकदम तो आपका crosshair उधर ही रहना चाहिए तो यह होगा road covered सब सेम है सब में सेम है आपका crosshair अगर आप लोग ट्रेन बन जाएगा तो आपका crosshair इसी प्लेस में मतलब जब एक scope भी on करोगे तो फिर उसके hate पे खुलेगा या फिर close-end में आपका crosshair इसी मतलब लेवल पे रहेगा इस और एक main चीज है जो main चीज है panic आप panic हो जाता हो इसलिए आपका clutch वगड़ा सब कुछ मीज हो जाता है इसलि panic level हटाना होगा आप लोगो कर्शूंस के लिए नॉर्मल सोलो बस्टे स्क्वाइट के लिए दस बार मरोगा बीस बार मरोगे एक पर तो clutch कड़ोगे या फिर एक बंदे को तो मारोगे बहुत ही सही कुछ भी हो जाए आपको हाल नहीं जोड़ना है तो मैं ऐसे ही कहलता था पहले तो मेरा panic level अभी बहुत लो है मतलब ऐसा सोचना की कोई भी आजाए है कार भी आजाए ना उतका मार दूंगा मैं अभी समर्ज़ लो क्या बोलता मैं हो सब छोड़ो तो मतलब ऐसा panic level panic मत होना पैनिक दिले दिले जाएगा मेरा हाथ भी पहले का मतलब वो शेक होता थ बहुत मतलब जैसे कुणा जोगरा खेलता था तभी बहुत पावल्म होता था तो गाइस यही था आजका वीडियो बट आप लोगों को एक बोनास चीज मैं बोलना चाहता हूं और दिखाना भी चाहता हूं कि मतलब बहुत बंदे बोलता है कि वह सब मतलब पीक करके ऐसे लैडिप राइडक वैसे सक् comprom sia किस से कुछ नहें होता मतलब वह सिर तुमेहें दिखता है की वैसा हो रहा है देफ राइत हो रहा है कि पीक हो रहा है बहुत टूर से किसी को नहीं दिखता प्ट यह रॉंग चीज मैं आपकर दिक आता हूं और एक चीज है मतलब क्या बताय जीगल ही सोच लो उससे आप स्काउट भी कर सकते हो एंड अगर आप लोग वो मास्टर कर लिए तो फिर वैसे आप लोग मार भी सकते हो क्योंकि उससे मतलब एनीमी आपको ज्याता मार नहीं पाएगा स्नाइपिंग भी नहीं कर पाएगा एक पर देख लो पहले कि मैं तो six fingers मुझे तो अच्छा लगता है मैं वीज़ भी करता हूं आपको पसंद आया क्या पता नहीं बड़ अगर पसंद आया तो ट्राइब करना नहीं तो ऐसे ही नॉर्माली खेलो एंड क्लच करो और क्या आज का वीडियो इतना जगी था गाईस होप यो लाइक टिट बाई